Hello students, welcome to Civilstap Himachal and a mains current affair session, जिसमें आज का हमारा डिस्कशन का टॉपिक है Kyrgyzstan-Tajikistan conflict. Both nations are important Central Asian nation, but now recently a confrontation has been taken place on the borders of Kyrgyzstan and Tajikistan in Central Asia. जानेंगे what exactly the reason behind it, साथ ही साथ इसका हिस्टोरिकल एंड करंट स्टेटस क्या है उसे समझेंगे, और यूएसएसआर की क्या भूमिका जो है दोनों देशों के फॉर्मेशन में और इस कॉन्फ्लिक्ट में रही है। सभी फैसेट्स को इस सेशन के माध्यम से आज हम डिस्कस करने वाले हैं। तो चलिए स्टूडेंट शुरू करेंगे आज का सेशन, बट सबसे पहले जो हमारा वीकली शेड्यूल है एक बार गो थ्रू करेंगे। डेली 10 एमसीक्यू रिवीजन सेशन हमारा सवा दस बजे रहता है, इट्स एन इंपॉर्टेंट सेशन, इसे आप फॉलो कर सकते हैं। मेंस करंट अफेयर सेशन सवा दो बजे हमारा रहेगा, इसे भी आप फॉलो कर सकते हैं, it's an important session students, सवा दो बजे रहता है मेंस करंट अफेयर्स का। देन डेली करंट अफेयर्स हमारा सवा छह बजे सेशन रहता है। देखिए करंट अफेयर्स तकरीबन हिमाचल के हर एग्जाम में पूछा जाता है, चाहे मैं HPAS एग्जाम की बात करूं या अदर हिमाचल एग्जाम्स की। तो भाई करंट अफेयर्स सेशन आपने जरूर अटेंड करना है। इसके अलावा जो विद्यार्थी पटवारी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, एचपी पटवारी एग्जाम की, उनसे रिलेटेड हमारे सेशन रहेंगे, ठीक है ना। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन डिस्कशन की बात कर लें या जो भी आपका सिलेबस है उसको, उससे संबंधित आपके सेशंस इस स्लॉट में रहेंगे। इसके अलावा बहुत से यूट्यूब हमारे वीडियोस रहते हैं, टीचर्स क्रिएटेड यूट्यूब शॉर्ट्स इस जिसमें subject related information and strategies include होती है, साथ ही साथ मोटिवेशन वीडियोस भी आपके लिए बनाए जाते हैं। तो इन सभी स्केड्यूल्स को आप फॉलो करेंगे स्टूडेंट, या एटलीस्ट जिन जिन एग्जाम की आप तैयारी कर रहे हैं उन उन स्केड्यूल्स को फॉलो कीजिए। सभी इनिशिएटिव्स हमारे यूट्यूब पे फ्री हैं। चलें अब बात करेंगे जो आज आपका करंट टॉपिक है। <clears throat> तो now what happen on the borders, ठीक है ना, on the borders of Kyrgyzstan and Tajikistan a confrontation has been taken amid the locals, ठीक है ना, जिसमें बहुत ज्यादा हैवी मशीनरी का इस्तेमाल नहीं किया गया, हैवी वेपनरी का इस्तेमाल नहीं किया गया। किसान लोग हैं, पेस्टोरल लाइफ है यहाँ की, तो भाई पत्थर आ गए हाथ में, शॉवल्स, इस प्रकार से ही लोगों ने एक दूसरे पर आक्रमण किया। साथ ही साथ जो लोकल आपकी फोर्सेस हैं उनके बीच भी मुठभेड़ हुई है and almost hundred people lost their lives. Now अगर हम थोड़ा सा we turn the pages of history, so we come to know that ये कोई नया कन्फ्रंटेशन नहीं है। It began from around 1991, या इससे भी पहले से ही था, बट 1991 से बहुत तेजी से बढ़ा। 31 साल तकरीबन दोनों देशों के बीच में जो बॉर्डर इश्यूज हैं, लैंड एक्विजिशन से संबंधित इश्यूज हैं, ठीक है जी, वो बढ़ते रहे हैं एंड <clears throat> वॉर लाइक सिचुएशन भी ऐसा हुआ है कि बनी है दोनों देशों के बीच में।
सो, अब जानेंगे but exactly the reason behind it, क्या कारण है कि 100 लोगों की जानें चली गई। अगर मैं Kyrgyzstan-Tajikistan की बात करूं, तकरीबन 1000 किलोमीटर का बॉर्डर जो है दोनों देशों के बीच में लगता है। नाउ मेन जो रीजन ऑफ डिस्प्यूट है उन पर आते हैं। देखिए, सबसे पहले हमें <coughs> हिस्टोरिकल पर्सपेक्टिव यहां पे समझना पड़ेगा। <coughs> Before became an independent state in 1991, before 1991, both nations were the part of USSR. And in 1920, Joseph Stalin जो थे, ठीक है ना, प्रोमिनेंट आपके यूएसएसआर के लीडर रहे हैं, लेनिन स्टालिन नाम सुना होगा। तो Joseph Stalin demarcate Tajikistan and Kyrgyzstan, एक बॉर्डर जो थे, एक लाइन खींच दी कि ये रीजन तजाकिस्तान का रहेगा, ये आपका जो है ये किर्गिस्तान का रहेगा। उस समय पॉलिटिकल, जियोपॉलिटिकल मैप्स बनाए गए थे दोनों देशों द्वारा। तो तजाकिस्तान का यह मानना है कि जो 1924, ठीक है ना, 1924 29 का पीरियड के बीच में जो मैप बना था उसको बेस बनाया जाता है, जिसमें ये सारा रीजन है, स्पेशली जो फरगना का प्रोविंस है, वो किसका हिस्सा माना जाता है, आपके तजाकिस्तान का। इसके अलावा जो किर्गिस्तान है 1958 59 का हवाला देते हैं कि जो पॉलिटिकल मैप उस समय बनाया गया था दैट इज कंसीडर, ठीक है ना, base of this whole region, and उसके अकॉर्डिंग मेजर जो पेस्टोरल लैंड है दैट गोज टू द आपके किर्गिस्तान को। तो ये डिस्प्यूट है। अब थोड़ा सा और हमें एस्पेक्ट समझने पड़ेंगे। तजाकिस्तान किर्गिस्तान जो है प्राइमरली एथनिक कल्चरल हेरिटेज यहाँ का बहुत रिच है, रिच एथनिक कल्चरल हेरिटेज इन दोनों देशों का रहा है। एग्रेरियन सोसाइटी है, पेस्टोरल लाइफ ज्यादातर है लोगों की, पशुओं पर जो डोमेस्टिक एनिमल्स हैं उन पर उनकी आजीविका रहती है, खेतीबाड़ी लोग यहाँ के करते हैं, ठीक है ना। एंड समवेयर ऑफ दिस जो पेस्टोरल रीजन है स्पेशली फरगना का, यहाँ पर जो है अक्सर दोनों ही देशों ने अपना जो है, क्योंकि पेस्टोरल लैंड यहाँ पर आती है and of course main source of livelihood ये रीजन बनता है दोनों देशों के बीच में, एंड बिकॉज ऑफ दिस यहाँ पर जो है कन्फ्रंटेशन हमें देखने को मिलती रही है। तो ये है, जैसे लाइव स्टॉक मैंने कहा कि प्राइमरली क्या है यहाँ का भाई, खेतीबाड़ी करना, एग्रेरियन समाज है, साथ ही साथ क्या है कि भाई पशु, पशुपालन लोग यहाँ करते हैं, एनिमल हस्बेंड्री बहुत ज्यादा डिपेंडेंसी है इनकी आजीविका पे, फार्मर्स हैं, फार्म लैंड है यहाँ की, एंड बोथ नेशंस जो हैं claim on the fertile land of the Fergana. तो ये एक मेजर बोन ऑफ कंटेंशन रहा है और इसी वजह से जो प्रॉब्लम्स रही। इसके अलावा जो वाटर बॉडीज हैं, जो लोकल स्ट्रीम्स हैं, यहाँ की छोटी-छोटी रिवर्स हैं, उन पर भी जो है अक्सर डिस्प्यूट रहता है। बोथ नेशंस क्लेम क्लेम्स कि भाई ये स्ट्रीम हमारी है, हम यहाँ पे डैम बनाना चाहते हैं, ठीक है ना। This rivers originate from Kyrgyzstan and then Tajik में जाती है या तजाकिस्तान से होते हुए किर्गिस्तान जा रही है। तो ये डिस्प्यूट जो है, जैसे इंडिया में भी आप देख सकते हैं ना कि भाई जैसे पीओके का हमारा रीजन है या इंडस वैली वाटर रीजन है, हमारी रिवर्स का पानी ही फर्दर पाकिस्तान जाता है, ऐसा ही कुछ डिस्प्यूट इन दोनों देशों के बीच में भी रहा है। These are the primary regions. Now what happened, <clears throat> 1991 तक, because it's the part, both nations are the part of USSR, तो यहाँ पर क्या था, स्टेट फार्म्स बनाए गए थे, कलेक्टिव फार्म्स बनाए गए थे और इन्हीं के अकॉर्डिंग उज्बेकिस्तान, तजाकिस्तान <clears throat> एंड आपके किर्गिस्तान को जो था फायदा मिलता था यहाँ के फार्मर्स को। बट इन 1991 क्या हुआ भाई, डिमार्केशन होता है आपके यूएसएसआर का and after that what happened, clashes started raising among these nations. तो थोड़ा सा मैप में भी समझेंगे कि भाई कहाँ है ये आपका, ये देख सकते हैं, this is the <clears throat> primary land of the Kyrgyzstan, this is the Tajikistan and Uzbekistan and this is the Fergana province. Now Fergana province जो है ये तीनों देशों के अधीन है। Some part goes to the Uzbekistan, some जो बॉर्डर रीजन तजाकिस्तान का है वो भी क्लेम करते हैं, same in the case with Kyrgyzstan. Tajikistan का मानना है ये सारा क्षेत्र उन्हीं का है, जबकि किर्गिस्तान का मानना है it belongs to the Kyrgyzstan, ठीक है ना। यहाँ की प्रोमिनेंट कम्युनिटीज हैं तजाक कम्युनिटी, उज्बेक कम्युनिटी, है ना, तो इन्हीं के नाम भी इन देशों का नाम भी पड़ा है। ट्राइबल सोसाइटी यहाँ की रही है और पेस्टोरल लाइफ इनकी ज्यादा रही है। खाना बदोश जीवन लोगों का यहाँ एक समय में ज्यादा था, अब तो खैर ज्यादातर यहाँ पर जो है <clears throat> खेतीबाड़ी या कह सकते हैं agrarian is basically the main source of income, agrarian and pastoral both. So इसीलिए जो है ये डिस्प्यूटेड लैंड है और यहीं पर जो है ज्यादा विवाद रहा है, ऐतिहासिक तौर पे भी देखेंगे तो भी, ठीक है, और करंट सिचुएशन में देखेंगे तो भी। तो I hope student अच्छे से इसको आप समझ पाए हो। It's an important region. Now हम अब जानते हैं कि भाई ऐसे कौन, क्या 1991 के बाद का सिचुएशन रहा, सिनारियो रहा, क्या कोई युद्ध हुआ उसके बाद? तो yes, two wars have been taken place between both nation. देखिए मेजर, मेजर एक चीज मैं आपको बता दूं और यहाँ पे कि ये जो फरगाना का रीजन है या इसके अलावा जो पेस्टोरल लैंड है ना, ये 1991 के बाद जो है किर्गिस्तान के टेरिटरी में ज्यादा आ गई। नाउ जो तजाकी लोग हैं, तजाकी ट्राइबल लोग हैं, जिनकी जीवन पेस्टोरल लाइफ जिनका ज्यादा है, वो भी जो है अक्सर किर्गिस्तान की टेरिटरी में जाके वहां पर पेस्टोरल रिसोर्सेज का इस्तेमाल करते हैं। जो नेचुरल रिसोर्सेज हैं उनका अपने बेनिफिट के लिए इस्तेमाल करते हैं, अपने एनिमल्स को वहां पे ग्रेज कराते हैं या प्लांटेशन करते हैं, ठीक है जी, खेती बाड़ी करते हैं, और इसका विरोध जो है किर्गिस्तान द्वारा किया जाता है और यही एक कारण है जो डिस्प्यूट का मेन रीजन भी रहा है, ठीक है जी। तो इसी बात को ध्यान में रखते हुए 2004 का एप्रीकोट वॉर का एग्जांपल हम ले सकते हैं। Kazakh people planted apricots in the disputed land of Kyrgyzstan. जैसे इसको आप ऐसे समझ सकते हैं कि भाई जैसे पीओके का रीजन है, पीओके का जो क्षेत्र है it is Pakistan occupied Kashmir, but still we show this region as the part of India. तो ऐसे ही डिस्प्यूटेड रीजन है किर्गिस्तान का, जिसको कजाक जो है अपना मानते हैं, और बेसिकली क्योंकि ये अभी जो है कंट्रोल डायरेक्टली किर्गिस्तान द्वारा है तो डिस्प्यूट हो जाता है। तो 2004 में भी यहाँ पे एप्रिकोट की प्लांटेशन कजाकी लोगों द्वारा करी गई, तो किर्गिस्तान ने रिस्पॉन्ड करा यहाँ पे, ठीक है। यहाँ पर एक कह लीजिए कन्फ्रंटेशन होता है, काफी लोगों की जानें भी गई और सभी प्लांट्स को जो था वो रूट आउट कर दिया गया। इसके बाद हम 2014 में भी ऐसा इंसिडेंट देखते हैं जिसे केटमैन वॉर भी कहा जाता है। Border communities from both the side use garden tools, stones and burned animal shelters, ठीक है जी। And again same thing happened now. अभी जो हो रहा है, अभी जो इंसिडेंट हुआ है जिसमें hundred people lost their lives, इसमें भी यही है कि भाई जो गार्डन टूल्स या एग्रेरियन खेती बाड़ी में जो टूल्स इस्तेमाल किए जाते हैं उन उनके इस्तेमाल से पत्थरों का इस्तेमाल करके ही जो है एक दूसरे पर आक्रमण लोग कर रहे हैं, अटैक कर रहे हैं। इसके अलावा थोड़ा सा इन्वॉल्वमेंट यहाँ पे दोनों तरफ की फोर्सेस का भी इस बार हमें देखने को मिला है, ठीक है जी। प्रेजेंट टसल की बात करें, और अभी जो मेन रीजन रहा है टसल का, ये आप देख सकते हैं फरगना रीजन में ही एक बार फिर से फरगना, एक और एग्जांपल मैं आपको दूंगा, फरगना का इंडिया का भी एक कनेक्शन है, तो मुझे कमेंट बॉक्स में बताएंगे कि भाई फरगना का इंडिया कनेक्शन क्या है। तो थोड़ा सा मैं बता दूं यहाँ पे पहले कि भाई प्लांटेशन फिर से एक बार जो है तजाकी लोगों ने यहाँ पर करी, किर्गिस्तान के लोगों ने विरोध करा और डिस्प्यूट हुआ यहाँ पे, ठीक है जी। एंड फिजिकल वो डिस्प्यूट जो था वर्बल से फिजिकल कब हो गया पता ही नहीं चला। फोर्सेस का भी इन्वॉल्वमेंट बढ़ा है, तकरीबन 1000 किलोमीटर का ये दायरा है जो बॉर्डर रीजन है, ठीक है जी, और 100 लोगों की अभी तक जान जा चुकी है। अब इसमें कहीं ना कहीं <clears throat> ये डिमांड हो रही है कि भाई यूएसएसआर तो रहा नहीं, रशिया इसमें जो है एक मध्यस्थता कराए, because both nation का एक रशियन कनेक्शन रहा है, तो यहाँ पे रशिया को एज ए मीडिएटर उतरना चाहिए, ठीक है, ताकि इस मैटर को रिजॉल्व किया जाए। इतना ज्यादा ये जो है मैटर <clears throat> disputed ना हो कि भाई इसको यूनाइटेड नेशन तक खींचना पड़े, ठीक है ना। तो ये एक, एक जो है इसका एक सॉल्यूशन निकाला जा सकता है। एंड क्या मेन रीजन है, सर्टन लॉज बनाए जाएं कि भाई दोनों ही देशों के जो नेशनल इंटरेस्ट है वो सेव रहे और ऐसा डिस्प्यूटेड जो है, डिस्प्यूटेड डिस्प्यूट जो है फिर आने वाले फ्यूचर में हमें देखने को ना मिले। तो I hope student अच्छे इस टॉपिक को आप समझ पाए हो। इंपॉर्टेंट देखिए सेंट्रल एशियन जो रीजन है बहुत इंपॉर्टेंट है, रिच रिसोर्सेज का रीजन है, लेकिन अभी भी जो लोग हैं काफी हद तक जो है खेती बाड़ी करते हैं या कह ले पेस्टोरल लाइफ उनकी रही है, ट्राइबल रीजन्स बहुत हैं, ethnic rich ethnic and cultural एक हेरिटेज लोगों का यहाँ पे रहा है और एक पीसफुल लाइफ जीते हैं। तो इस प्रकार के क्लैशेस जो हैं वो एक, एक इंस्टेबिलिटी क्रिएट करते हैं पूरे सेंट्रल एशियन रीजन में, which is not good for all nations. जो एक यूनिटी है सेंट्रल एशियन नेशंस की वो कहीं ना कहीं हार्म होती है। And of course it harms the national interest of India because we have close association with Tajikistan, ठीक है, उज्बेकिस्तान के साथ भी हमारे संबंध अच्छे हैं, किर्गिस्तान के साथ भी हम अपने संबंधों को बेहतर कर रहे हैं। तो अगर इस प्रकार के डिस्प्यूट्स होंगे इंटरनेशनली, इंडिया के भी इंटरेस्ट यहाँ पे हार्म होते हैं। हाँ जी स्टूडेंट, मुझे कमेंट बॉक्स में आंसर करेंगे फरगना का इंडिया का क्या कनेक्शन है।
इतिहास में फरगना का जिक्र आता है। बाबर जो थे, मुगल एम्परर बाबर थे, ठीक है ना, he was basically from Fergana, Central Asia, Fergana से ही उनका संबंध था। He wanted to win the Samarkand, which is the prominent city of Central Asia, and इसी मुठभेड़ में जो है फर्दर शिफ्टेड टू इंडिया। ना समरकंद उन्हें मिला था, ना फरगना भी अपने हाथों से खो दिया था उन्होंने। Then he move towards the southern part, जो कि आपका भारत है, और भारत में मुगल अंपायर यहाँ पे एस्टैब्लिश उन्होंने किया था। तो बाबर जो है इनका संबंध फरगना से था, ये, ये याद रखेंगे, इंपॉर्टेंट है, प्रीलिम्स में पूछा जा सकता है। चलिए स्टूडेंट्स, आज के लिए इतना ही। Thank you very much.